हेलो दोस्तों, ये अभिषेक, आप सबका हमारे चैनल engineer buddy zero seven में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम rtu kota के जो एग्जामिनेशन मार्च दो हज़ार बाईस में कंडक्ट होने जा रहे हैं फिफ्थ और सेवन्थ सेमेस्टर के, तो उनके paper pattern के बारे में बात करेंगे कि आपके कितने मैक्सिमम मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, कितने सेक्शन होंगे, कितने आपको ऑप्शंस अवेलेबल कराए जाएंगे, मिनिमम कितने मार्क्स पासिंग मार्क्स आपको लाने होंगे जिससे कि आप पास हो सको। ओके, तो इन सब चीज़ों के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल में हम rtu kota से related new update, new notice, new result update या फिर rtu की कोई न्यू गाइडलाइन या इन्फॉर्मेशन आप सभी स्टूडेंट्स के साथ शेयर करते हैं। तो चलिए चलते हैं rtu kota की ऑफिशियल साइट पर। दोस्तों स्टार्टिंग में मैं आप सभी को के जरिए समझाऊंगा और बाद में आपको मैं समझाऊंगा कि मैंने ये जो डाटा है वो कहाँ से लिया है, rtu kota की ऑफिशियल साइट पे से। ठीक है, तो पहले मैं बात कर लेता हूँ। यहाँ पे आप, आपके दो प्रकार की सब्जेक्ट होती है फिफ्थ और सेवन्थ सेमेस्टर में आपके दो प्रकार की सब्जेक्ट होती है। एक जो सब्जेक्ट होती है उसको मैं सब्जेक्ट वन नाम दे देता हूँ, सब्जेक्ट वन, और सेकंड वन को मैं सब्जेक्ट टू नाम देता हूँ, सब्जेक्ट टू। सब्जेक्ट वन होती है वो कितने मार्क्स की होती है, वो होती है डेढ़ सौ मार्क्स की। यहाँ पे आपके पास subject one one fifty total marks की होती है। ठीक है, जिनमें से आपके इंटरनल मार्क्स कितने होते हैं, थर्टी मार्क्स आपके इंटरनल होते हैं, और एक्सटर्नल मार्क्स आपके कितने होते हैं, वन ट्वेंटी मार्क्स आपके एक्सटर्नल होते हैं। यानी कि आपके जो rtu kota में एग्जामिनेशन लिया जाता है तो वो वो वन ट्वेंटी मार्क्स का आपका टोटल पेपर होगा। ठीक है, ऐसे ही मैं यदि सब्जेक्ट टू की बात करूँ तो ये सब्जेक्ट सौ नंबर की टोटल होती है, जिनमें से आपके इंटरनल मार्क्स कितने होते हैं, ट्वेंटी आपके इंटरनल मार्क्स होते हैं, और जबकि एक्सटर्नल मार्क्स एटी होते हैं। तो एटी मार्क्स का आपका जो rtu पेपर है वो पूछा जाता है। ठीक है, अब इनमें मैं क्वेश्चंस की बात कर लेता हूँ, फिर पासिंग मार्क्स के बारे में आऊँगा कि आपको कितने पासिंग मार्क्स आप रिक्वायर्ड होंगे rtu kota में पास होने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे आपके तीन सेक्शन होते हैं। ठीक है, पेपर में कितने सेक्शन होते हैं, तीन पार्ट्स होते हैं, जिनको ए, बी और सी कह सकते हैं अपना ना। तो तीन सेक्शन होते हैं यहाँ पे, part A, part B, part C. अब इनमें कितने कैसे कैसे क्वेश्चंस, इसमें भी सेम यही है कि पार्ट ए तीन पार्ट्स होते हैं, ए, बी सी। अब इन पार्ट्स में से कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कितने आपके टोटल क्वेश्चन होंगे जिनमें से आपको कितने अटेम्प्ट करने पड़ेंगे, यानी कि कितने ऑप्शनल क्वेश्चन होंगे और कितने आपको कंपलसरी होंगे कि ये करने ही है। ओके, तो यहाँ पे इस सब्जेक्ट वन के लिए आपको सब्जेक्ट वन में पार्ट ए में टोटल आपके टेन क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, जिन जिनमें से आपको टेन ही अटेम्प्ट करने पड़ेंगे, ठीक है। टेन पूछे जाएंगे और टेन ही अटेम्प्ट कर, करने पड़ेंगे। और जो पर क्वेश्चन है, क्वेश्चन पर मार्क्स मार्क्स कितना होगा आपका, तो ये क्वांटिटी दे दिया मैंने, तो क्वेश्चन एक नंबर का पर क्वेश्चन आपका होगा पार्ट ए के लिए, ठीक है। अब पार्ट बी की यदि मैं बात करूं तो सिंपली मैं कॉपी कर लेता हूं इसको, पार्ट बी की, तो पार्ट बी की बात करें तो आपके टोटल टोटल आपकी सेवन क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिनमें से आपको कितने अटेम्प्ट करने पड़ेंगे, फाइव क्वेश्चन अटेम्प्ट करने पड़ेंगे, जिनमें से पर क्वेश्चन आपके कितने मार्क्स का होगा, एट मार्क्स का होगा। पार्ट सी की यदि मैं बात करूं, पार्ट सी, पार्ट बी है और ये पार्ट ए है, ठीक है। पार्ट सी की यदि मैं बात करूँ तो आपके टोटल फाइव क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिनमें से आपको चार क्वेश्चन अटेम्प्ट करना कंपलसरी रहेगा। ओके, और कितने मार्क्स का क्वेश्चन होगा ये, पर क्वेश्चन आपके फिफ्टीन मार्क्स का होगा। ओके, तो ये क्वेश्चन का वेटेज हो गया सब्जेक्ट नंबर एक के लिए, जो कि एट सेमेस्टर में दो सब्जेक्ट होती है अधिकतर जो ब्रांच ब्रांचेस होती है उनके लिए, तो उनके लिए जो दोनों सब्जेक्ट होती है वो तीन घंटे वाली होती है, ठीक है। अब टाइम कितना रिक्वायर्ड होगा सब्जेक्ट वन के लिए, यहाँ पे टाइम भी मैं लिख देता हूँ। सब्जेक्ट वन के लिए आपको तीन घंटे rtu kota के जो एग्जामिनेशन है उसके लिए दिए जाएंगे, और सब्जेक्ट टू के लिए आपको दो घंटे rtu kota का जो एग्जामिनेशन है उसके लिए दिए जाएंगे।
यहाँ पे आपको बातें समझ में आ गई होगी। अब जो सब्जेक्ट नंबर टू है उसके लिए हम paper pattern की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे एट सेमेस्टर के जो एग्जामिनेशन, सॉरी सेवन सेमेस्टर के और एट सेमेस्टर के जो एग्जामिनेशन होते हैं उनके लिए यही पैटर्न चलता है, ठीक है। उनका डेढ़ सौ नंबर का टोटल पेपर होता है, एक पेपर अधिकतर ब्रांचों में। अब जो फिफ्थ सेमेस्टर है उनमें दो प्रकार की सब्जेक्ट होती है, एक तो डेढ़ सौ नंबर वाली होती है यानी कि तीन घंटे का एग्जामिनेशन होता है वो वाली सब्जेक्ट होती है, एक सौ नंबर वाली सब्जेक्ट होती है। तो सौ नंबर वाले के लिए हम बात कर लेते हैं कि कितना कैसा paper pattern रहता है उनके लिए। तो उनके पार्ट ए में टोटल यहाँ पे पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिनमें से आपको पाँच के पाँच अटेम्प्ट करने पड़ते हैं, ठीक है। पाँच में से पाँच अटेम्प्ट आपको करने पड़ते हैं। और पर जो क्वेश्चन है वो कितने नंबर का होता है, दो नंबर का होता है। ओके, पार्ट बी की यदि मैं बात करूं, पार्ट ए है, पार्ट बी, पार्ट सी। तो पार्ट बी की यदि मैं बात करूं तो पार्ट बी में आपके टोटल छः क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिनमें से आपको चार अटेम्प्ट करने पड़ेंगे, ठीक है, सौ नंबर वाली जो सब्जेक्ट है उनके लिए। और एक जो क्वेश्चन है वो दस नंबर का होगा, पर क्वेश्चन आपका दस नंबर का होगा। पार्ट सी के लिए यहाँ पे पार्ट सी में टोटल आपके तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिनमें से दो क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने पड़ेंगे, ठीक है। और पर जो क्वेश्चन होगा वो कितने नंबर का होगा, फिफ्टीन मार्क्स का वन क्वेश्चन होगा। यहाँ पे आप काउंट कर सकते हो, चालीस नंबर तो पार्ट बी के हो गए, तीस मार्क्स इसके हो गए सत्तर, और ये दस मार्क्स इस पार्ट ए के लिए हो गए। तो यहाँ पे बातें आपको समझ में आई होगी। अब मिनिमम पासिंग मार्क्स कितने चाहिए आपको, पा जो ये सब्जेक्ट वन है डेढ़ सौ नंबर वाली, जिसमें से वन ट्वेंटी नंबर का आपका rtu पेपर आएगा, तो वन ट्वेंटी में से आपको कितने पासिंग मार्क्स मैक्सिमम कितने मार्क्स मार्क्स से पहले तो वन ट्वेंटी, अब इसमें से मिनिमम आपको कितने मार्क्स रिक्वायर्ड है पास होने के लिए, तो उसकी यदि मैं बात करूं तो यहाँ पे टोटल आपको फोर्टी टू मार्क्स लाने पड़ेंगे पास होने के लिए, ठीक है, मार्क्स। जबकि जो सब्जेक्ट नंबर टू है उसकी मैक्सिमम मार्क्स और पासिंग मार्क्स की मैं बात करूँ, पहले मैक्सिमम मार्क्स की बात कर लेता हूँ। यहाँ पे मैक्सिमम आप अस्सी नंबर ला सकते हो और मिनिमम जो पासिंग मार्क्स है वो आपके ट्वेंटी एक्स एट मार्क्स लाने पड़ेंगे आपको पासिंग मार्क्स, तभी आप पास पास हो गए, नहीं तो आपको एफ ग्रेड दे दी जाएगी यानी फेल।
तो I think सब जो चीज़ें हैं वो हमने कवर कर ली, ठीक है। मिनिमम हो गया और ये कैटेगरी वाइज डिवाइड कर दिए, ठीक है, इंटरनल भी हो गया। तो इस इमेज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। गाइस मैंने मेरी तरफ से जितने भी आपके डाउट है वो सॉल्व करने की कोशिश की, और कोई डाउट हो तो यार कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, ठीक है। ये paper pattern रहेगा, इस इमेज का आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हो और अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो। अब मैं बात कर लेता हूँ कि मैं मैंने ये डेटा है वो कहाँ से लिया है, rtu kota की ऑफिशियल साइट से। तो आपको rtu kota की official site R T U dot A C dot in पे आना है और यहाँ पे सिलेबस पे क्लिक करना है, ठीक है। सिलेबस पे क्लिक करना है आपको, तो ऐसी कुछ विंडो आपके सामने ओपन हो जाएगी। तो फिर आपको दो हज़ार सत्रह अठारह पे क्लिक करना है, क्योंकि हमें न्यू जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग आपके जो marking scheme है वो चेक करनी है। तो ओपन हो रही है विंडो, ठीक है। तो ऐसा कुछ विंडो आपके पास ओपन हो जाएगा। यहाँ पे जो रिसेंट के जो पेपर्स हैं उनके लिए है सिलेबस है और और साथ ही साथ marking scheme दी गई है। सिलेबस वाली लाइन ये वाली है और marking scheme वाली ये वाली। तो हमें बीटेक के लिए फिफ्थ सेमेस्टर का देखना है, तो फिफ्थ ये सेवन्थ एट्थ का हो गया, फिफ्थ का देखना है। हाँ चलो ये रहा, यहाँ पे कोई भी ले ले लेते हैं एक सब्जेक्ट, जैसे ये ले लेते हैं marking scheme, इसमें चेकआउट कर लेते हैं अपन। तो ये पूरा का पूरा पीडीएफ यहाँ पे आपको ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ यहाँ पे आप देख सकते हो दो प्रकार के सब्जेक्ट मिल गए यहाँ पे। जो फर्स्ट सब्जेक्ट है पॉलीमर साइंस एंड इंजीनियरिंग, ये सौ नंबर की सब्जेक्ट है, जिनमें से एट आपके एक्सटर्नल होंगे, ट्वेंटी आपके जो इंटरनल होंगे और दो नंबर दो ओवर का एग्जामिनेशन होगा, ठीक है। और ये जो सेक ये मटेरियल साइंस एंड इंजीनियरिंग है वो डेढ़ सौ नंबर की टोटल रहेगी, एक्सटर्नल वन ट्वेंटी रहेंगे, थर्टी मार्क्स। तो यहाँ से जो डेटा है वो मैंने उठाया है, तो ठीक है। तो मैंने आपको ये जो चीज़ें हैं वो समझा भी दी, तो बस आप अपने अकॉर्डिंग देखिएगा कि कौन सा पार्ट आपको पहले एग्जामिनेशन में अटेम्प्ट करना है और कैसे आपको पेपर को हैंडल करना है। सो I hope ये इन्फॉर्मेशन आप सभी स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रही होगी, और ये वीडियो यदि इन्फॉर्मेटिव रहे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने जो फ्रेंड्स हैं उनके साथ शेयर कीजिए। तो यार इस वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching this video guys.